Hello everyone, I hope आप लोग सब ठीक होंगे। आज के टॉपिक में हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं what is fact, what is opinion, difference between fact and opinion, importance of learning fact and opinion and then examples of fact and opinion. तो चलें स्टार्ट करते हैं। What is fact? Fact का क्या मतलब है? इस वर्ड को अगर हम उर्दू में ट्रांसलेट करें तो इसका मतलब है हकीकत या असल मालूमात। Fact का मतलब है कोई ऐसी चीज़ जो हकीकत पर मबनी होती है, रियलिटी बेस्ड होती है। The fact is something that has actually taken place or known to have existed. मतलब Fact ऐसी चीज़ होती है जो पहले से मौजूद होती है, हकीकत होती है, असल होती है। Which can be validated with pieces of evidence, और जिसे सबूतों के ज़रिए साबित किया जा सकता है, एविडेंस के ज़रिए साबित किया जा सकता है। They are strictly defined and can be measured, observed and proven. मतलब फैक्ट्स को हम साबित कर सकते हैं, मेजर कर सकते हैं, उसे उसे ऑब्जर्व कर सकते हैं, उसका मुशाहिदा कर सकते हैं। It refers to something that makes statements true. मतलब Fact एक ट्रूथ बेस्ड होता है, ट्रू स्टेटमेंट्स होती हैं Fact के अंदर। And used in connection with research and study. तो इसे रिसर्च बेस्ड होता है, स्टडी बेस्ड होता है, इसके अंदर रिसर्च की गई होती है, एविडेंसेस बेस्ड होता है ये। मतलब Fact हकीकत, असल मालूमात एविडेंसेस बेस्ड होती है, रियलिटी बेस्ड होती है, इसकी एक एग्जिस्टेंस होती है। तो क्या हमें समझ आई कि Fact एक हकीकत पर मबनी चीज़ होती है, रियलिटी बेस्ड चीज़ को हम Fact कहते हैं, जिसकी कोई एग्जिस्टेंस होती है। What is opinion? Opinion किसे कहते हैं? अगर इस वर्ड को हम उर्दू में ट्रांसलेट करें तो इसका मतलब है राय और ख़याल। The term opinion is defined as the personal view or judgment about a subject. एक पर्सन का ख़याल, एक पर्सन का व्यू किसी भी चीज़ के बारे में उसकी जजमेंट, किसी भी मौजू के बारे में उसकी जजमेंट, उसका ख़याल, उसकी राय को हम Opinion कहते हैं। That may or may not be substantiated by the facts or positive knowledge. हम इसे साबित कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते, ये हम पे डिपेंड करता है। किसी के ख़याल को, किसी की राय को हम साबित कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते। In other words, an opinion is an inconclusive statement used in subjective matters. ज़ाती चीज़ों के अंदर Opinion को यूज़ किया जाता है। आप अपना ख़याल, अपनी राय ज़ाती चीज़ों के अंदर देते हैं। Which can not be prove true or false. इसको हम सही या गलत साबित नहीं कर सकते। हर इंसान की अपनी राय होती है, अपना ख़याल होता है, अपना Opinion होता है, उसे हम सही या गलत साबित नहीं कर सकते।
It is what a person thinks or feels about something or someone. Opinion क्या है? ऐसी चीज़ जो इंसान किसी चीज़ के बारे में या किसी इंसान के बारे में ही जो सोचता है, उसके अपने ख़यालात, उसकी अपनी राय। Hence it is not a true but biased information. मतलब ये एक यक तरफा इंफॉर्मेशन होती है कि यक तरफा ख्याल, यक तरफा राय को कहते हैं हम Opinion. एविडेंसेस बेस्ड नहीं होती है, सिंपल एक इंसान की राय होती है कि एक इंसान किसी चीज़ के बारे में क्या सोच रहा है, उसके ख़यालात क्या है, उसको हम Opinion कहते हैं। Fact और Opinion में डिफरेंस हम एग्जांपल्स के ज़रिए समझते हैं। नेक्स्ट अभी सिर्फ ये देख लें कि Opinion और Fact है क्या। समझ आ रही है कि Opinion हम किसी की राय या ख़याल को कहेंगे, जबकि Fact हकीकत पर मबनी चीज़ को कहते हैं हम। अब हम Fact और Opinion के अंदर डिफरेंस देख लेते हैं। इन दोनों के अंदर डिफरेंस क्या है Fact और Opinion के अंदर। First one, fact refers to something that can be verified or proved to be true. Fact को हम वेरीफाई कर सकते हैं, इसकी हम तस्दीक कर सकते हैं, इसे प्रूव कर सकते हैं, साबित कर सकते हैं। जबकि opinion refers to a judgement or belief about something. किसी चीज़ के बारे में राय को हम Opinion कहते हैं, इसे हम वेरीफाई नहीं कर सकते, प्रूव नहीं कर सकते। Second one, fact is based on observation or research. मतलब ये ऑब्जर्वेशन या रिसर्च बेस्ड होती है, इसमें रिसर्च की गई होती है, एविडेंसेस कलेक्ट किए गए होते हैं। जबकि opinion is based on assumption or personal view. इसे फ़र्ज़ किया जाता है, अपना पर्सनल व्यू बेस्ड होती है, ये फ़र्ज़ी होती है, राय होती है, ख्याल होता है किसी चीज़ का। Third one, fact is objective reality. मतलब Fact जो है इम्पार्शल होता है, इसके अंदर किसी इंसान का पर्सनल व्यू नहीं होता, अनबायस्ड होता है। जबकि Opinion सब्जेक्टिव स्टेटमेंट होती है, सब्जेक्ट इसके अंदर शामिल होता है, पर्सन शामिल होता है, पर्सनल व्यू होता है ये कि subject opinion. Then fact verification of fact is possible. मतलब हम Fact को वेरीफाई कर सकते हैं, इसकी वेरिफिकेशन करना पॉसिबल है, जबकि verification of opinion is not possible. हम Opinion को वेरीफाई नहीं कर सकते क्योंकि इसमें एविडेंसेस बेस्ड नहीं होती है। उसके बाद fact is universal, fact is of world wide scope, applicable होता है, ये हर जगह माना जाता है। जबकि opinion differs from person to person, कि हर इंसान की राय, हर इंसान का ख्याल डिफरेंट होता है। Then facts are shown with unbiased words, impartial words के साथ फैक्ट्स को दिखाया जाता है। Examples में हम देखेंगे किस तरह से।
जबकि Opinion के अंदर बायस्ड वर्ड्स यूज़ किए जाते हैं। For example bad, worse, worst, good, better, best, possibly, probably etcetera. इस तरह के वर्ड्स Opinion के अंदर यूज़ किए जाते हैं, बायस्ड वर्ड्स यूज़ किए जाते हैं Opinion के अंदर। तो ये मेन डिफरेंस है Fact और Opinion के अंदर। Importance of learning the difference between fact and opinion. हम क्यों ये जानना चाह रहे हैं कि Fact और Opinion में क्या डिफरेंस है, क्या इंपॉर्टेंस है ये जानने की। To know the reliability and utility of an information और स्टेटमेंट। हमारे सामने कोई भी इंफॉर्मेशन आती है या स्टेटमेंट आती है तो हमारे लिए इजी होता है ये जानना कि कौन सा Fact है और कौन सा Opinion है, अगर हमें पहले से पता होगा। It is vital to understand the differences between fact and opinion. इन दोनों के अंदर डिफरेंस जानना बहुत ज़रूरी है। So as to evaluate things and draw conclusion, ताकि हम कंक्लूड कर सकें कि क्या चीज़ Fact है और क्या चीज़ Opinion है। While reading comprehension, it is hard to identify whether a given expression is a fact or an opinion. जब हम किसी चीज़ को रीड कर रहे होते हैं तो हमें हमारे लिए मुश्किल होता है ये जानना कि ये चीज़ Fact है या Opinion है। लेकिन अगर हमें डिफरेंस पहले से पता होता है तो हम इजीली समझ जाते हैं कि ये Fact है या opinion. As they are quite commonly juxtaposed by the writers, क्योंकि राइटर्स हमेशा Fact और Opinion को मिक्सअप करके हमारे सामने रखते हैं, तो फिर हमारे लिए मुश्किल हो जाता है जानना। Facts are always one step ahead of opinion as facts can be proved to be right or accurate. एक स्टेप फॉरवर्ड इसलिए होते हैं Fact क्योंकि वो एक्यूरेट होते हैं, रियलिटी बेस्ड होते हैं, एविडेंस बेस्ड होते हैं, जबकि Opinion may also be right but they can not be proved as true. किसी की राय या ख्याल भी ठीक होता है लेकिन हम उसे एविडेंस बेस्ड नहीं रखते, रियलिटी बेस्ड वो नहीं हो सकता, ट्रुथ नहीं हो सकता, राय है, ख्याल है एक पर्टिकुलर पर्सन की, एक सब्जेक्ट की। तो ये डिफरेंस है Fact और Opinion में और इसे जानना हमारे लिए ज़रूरी है ताकि कोई भी चीज़ पढ़ते हुए हमें ये पता हो कि Fact क्या है और Opinion क्या है। समझ आ गई है? अब हम एग्जाम्पल्स के ज़रिए समझ लेते हैं Fact और Opinion का डिफरेंस। हमारी फर्स्ट एग्जाम्पल है your heart pumps blood through your body. अब हमें डिफ्रेंशिएट करना है कि ये Fact है या Opinion. मतलब दिल पूरी बॉडी को ब्लड प्रोवाइड करता है। डेफिनेटली ये चीज़ एविडेंस बेस्ड होगी, ट्रूथ है, रियलिटी है, तो ये Opinion नहीं हो सकता, तो इसे हम कहाँ रखेंगे? Fact के अंदर।
हमारी नेक्स्ट एग्जांपल है women should be allowed to vote. औरतों को वोट देने का हक होना चाहिए। अब ये Fact है या opinion? Women should be allowed, पहली चीज़ तो इसमें शुड यूज़ हुआ है तो इससे हमें आइडिया हो जाएगा कि ये Opinion है, राय है। तो हम इसे कहाँ पे रखेंगे? Opinion के अंदर, क्योंकि ये Fact नहीं है, ये ख्याल है, शुड बी अलाउड। हमारी नेक्स्ट एग्जांपल है London is the big city in the world. तो ये Fact है या Opinion? तो ये Opinion नहीं हो सकता क्योंकि ये एविडेंस बेस्ड है, इसलिए ये क्या है? Fact. Next is Bali tigers are extinct. तो ये Opinion है या Fact? डेफिनेटली Fact है क्योंकि ये रियलिटी बेस्ड है, इसलिए हम इसे कहाँ पुट करेंगे? Fact के अंदर। Next is the movie was boring. तो ये Fact है या Opinion? डेफिनेटली Opinion है क्योंकि ये एक ख्याल है, राय है, इसलिए हम इसे कहाँ रखेंगे? Opinion के अंदर। Next example is more than seventy percent of earth surface is ocean. तो ये Opinion है या Fact? डेफिनेटली Opinion नहीं हो सकता ये, तो ये Fact है क्योंकि ये रियलिटी बेस्ड है, इसलिए हम इसे कहाँ पुट करेंगे? Fact के अंदर। Next example is you need oxygen to survive. तो ये क्या है? Fact और Opinion? तो ये है Fact क्योंकि ये रियलिटी बेस्ड है, इसलिए हम इसे कहाँ पुट करेंगे? Fact के अंदर। और हमारी लास्ट एग्जाम्पल है we should use ocean water for drinking. तो ये Fact है या Opinion? Opinion है क्योंकि इसके अंदर हमने यूज़ किया है शुड और ये रियलिटी बेस्ड नहीं है, इसलिए हम इसे कहाँ रखेंगे? Opinion के अंदर। तो यहाँ ख़त्म होता है हमारा आज का टॉपिक। उम्मीद है आपको समझ आई होगी। आज के लिए इतना ही। मैं मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।